जिले की अमलाई पुलिस ने प्रधान मंत्री योजनाओं का पैसा निकालने का जहासा देकर गरीब आदिवासियों से ठगी करने वाले दो ठक को गरफतार किया जिनके पास से एक बाइक और मोबाइल भी जब्त किये गए हैं। प्रधान मंत्री की योजनाओं के नाम पर ठगी कर उनकी रकम अपने खाते में जमा कराते हैं। दोनों व्यक्ति अपने मोबाइल में एप का इस्तिमाल मोबाइल नंबर डाले आधार कार्ड नंबर डाले और अंगूठा लगवाएं। बोले कि खाते में दस-दस हजार रुपए आ जाएगा कहकर चले गए। शेडोल SBI ब्रांच का करमचारी बताया। जबकि रहने वाले पेंडरा रूट के हैं। और ये गाओं के लोग जो गरीबी रेखा के नीचे हैं। प्रदानमंत्री योजना का लाप दिलाने के लिए बैंक की तरफ से आया। और हम आपको सूखा राहत का या आवास योजना का हम आपको 10,000 रुपए 20,000 रुपए इस तरीके का प्रलूबन देते हैं। उसके बाद उस वेक्ति से बोलते हैं, ग्रामीन से उसको बोलते हैं कि आप अपना आधार कार्ड लेके आए हमें फॉर्मलिटी बूरी करना है। और आधार कार्ड लेके ओफिर एक इनके पास डिवाईज है, फिंगर्परिंट सकेधर है, जो मुबाइल से जोड़के और uing पे नियर भाई एक एप है। उसके माध्यम से यह जो है उसके खाते में जो पैसा होता है उस खाते के पैसे को अपने खाते में ट्रांसफर कर देते हैं जो हमने इनके बैंक से जनकारी ली इनके बारे में तो हमें तीस ट्रांजिक्शन्स हमें और साथ पीसेस मिले माने नहुने तीस लोगों को और ठागा इस पर हम भी बैंक से डिटेल ले रहे हैं और ये वह पता लगा रहे relevance कैसे और कितने लोग जो इस काम में सखती हैं इनके सारे हमने बैंक्त खाते जो हैं वो सीज़ कर दिए हैं और उसमे या रखाम सार्व disciples का फैसा वाफोस गराड आ आता है आपका आधार कार्ड मानता है या आप से कहता है कि आप हमारे मुबाइल की डिवाइस पे फिंगर प्रिंट दे दीजिए तो किर्पिया करके यह ना करें क्योंकि अगर आप ऐसा करेंगे तो आपके अकाउंट का पैसा वो अपने अकाउंट में ट्रांसफर कर लें तो यह सभी लोगों को मैं आप लोगों के माद्यम से अलर्ट करना चाहता हूँ